उधारण 13 यदि A अनुपाद B समान अनुपाद C अनुपाद D हो तो सिद्ध करे की A की घात दो रिण C की घात दो बटा B की घात दो रिण D की घात दो बराबर A C बटा B D हल माना A बटा B बराबर C बटा D यह हमारे पास दिया है क्योंकि प्रस्च में दिया है कि A अनुपाद B समान अनुपाद C अनुपाद D है अब हम इस समान अनुपाद को बराबर के मानते हैं माना A बटा B बराबर C बटा D बराबर के है तो A कमान ग्याद करने के लिए हम B बटा D को छोड़के A बटा B बराबर के मानेंगे और तीर्यक गुणा करने पर हमको A कमान B के प्राप्त होंगा उसी तरह से C कमान ग्याद करने के लिए A बटा B को हम छोड़ देंगे C बटा D बराबर के और जब हम इसका तीर्यक गुणा करेंगे तो C कमान जो होंगा D के हमें प्राप्त हुआ C बराबर D के होंगा अब जो हमारे पास प्रश्ण दिया है उसको सिद्ध करने के लिए हम इसका बाया पक्ष लेंगे जिसे हम कहते हैं Left Hand Side बाया पक्ष में हमारे पास प्रश्ण में दिया हुआ है कि A की घाद दो रिन C की घाद दो बटा B की घाद दो रिन D की घाद दो बराबर हमने उपर में अभी प्राप्त किया A बराबर B के हम A के इस्थान पे लिखेंगे B के का की घाद दो रिन C का मान हमने D के प्राप्त किया है तो C के स्थान पे हम D के रखेंगे D के कोश्टक के बाहर की घाथ दो बटा B की घाथ दो रिण D की घाथ दो बराबर यहां पे हम दोनों पदों में ध्यान से देखेंगे तो K की घाथ दो है तो हम इसे कोश्टक को जब हम खोलेंगे तो B की घाद 2, K की घाद 2, RID, D की घाद 2, K की घाद 2, Bटा, B की घाद 2, RID, D की घाद 2 अब दोनों पदों में क्योंकि यहां पे K की घाद 2 है तो हम K की घाद 2 को वहनिष्ट के रूप में निकालेंगे तो हमारे पास कोश्टक के अंदर यहां बचेंगा B की घाद 2, RID, D की घाद 2 कोश्टक बंद करेंगे, बटा, B की घाद 2, RID, D की घाद 2 यहां पे अंश और हर में B की घाद 2, RID, D की घाद 2 कट जाएंगा और हमें प्राप्त होंगा K की घाद 2 इसे हम स्वमी करण एक मान लेते हैं. अब इसका दायापक्ष हम लेंगे प्रश्ट में जो हमारे पास दिया है दायापक्ष जिसे हम राइट हैंड साइड कहते हैं. तो right hand side में या दाय पक्ष में हमारे पास प्रस्ट में जो दिया है सिधे करने के लिए AC बटा BD है यह हमारा right hand side बराबर AC बटा BD अब A का मान हमारे पास है BK गुणा C का मान है हमारे पास DK बटा BD बराबर के को जब हम के से गुणा करेंगे तो के की घाथ दो गुणा BD बटा BD यहां BD BD हम उपर अंश और हर में काट देंगे तो हमें प्राप्त होंगा के की घाथ दो जो की हमारा दूसरा समी करन है अब समी करन एक और दो से हम कह सकते है के है सकते है की हमारा जो प्रश्न है A की घाथ दो रिण C की घाथ दो बटा B की घाथ दो रिण D की घाथ दो बराबर AC बटा BD तो हमने देखा की इसका बायापक्ष और दायापक्ष दोनों का मान की की घाथ दो आ रहा है तो अब हम कह सकते है कि हमारा लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड हुआ या बायापक्ष बराबर दायापक्ष इस तरह से दिये गए प्रश्न को हमने सिद्ध किया या इस प्रश्न का हल होगा व्यूत क्रमानुपात हम देखते हैं कि एक निश्चित राशी से खरीदे गई वस्तुओं की मात्रा कीमत बढ़ने पर कम हो जाती है वहीं कीमत घटने पर यह मात्रा अधिक हो जाती है बस, टेक्सी, साइकल, आधी की स्पीड यानि की चाल बढ़ाने अत्वा घटाने पर उसी दूरी को तै करने में लगा समय घट या बढ़ जाता है किसी कारे को पूर्ण करने में लगा समय कारे करने में लगे वेक्तियों की संख्या घटाने या बढ़ाने के साथ क्रमशा बढ़ या घट जाता है यह सब व्युतक्रमानुपाती संबंध है सोचे एवं चर्चा करे व्युत्क्रमानुपाती संबंद के ऐसे ही कुछ और उधारन खोज कर लिखिए व्युत्क्रमानुपाती संबंद बहुत सी जगह उपयोग में आते हैं हम उधारन से समझते हैं